नमस्कार आप देखरें जी बिजनस और आपके साथ मैं हूँ अनुया यादव भारत में स्टेंट के दाम क्या कम हुए विदेशी कम्तियों ने भारतीय मारकेट से हाथ खीचने शुरू कर दिये मुनाफ़ कम होने के डर से ये विदेशी कम्तियां अपनी न्यू जेनरेशन या प्रीमियम स्टेंट को भारतीय बाजार से वापस लेना चाहती है इन कम्तियों को अपना फाइदा कम होता हुआ नजरार है लेकिन विदेशी कम्तियों के इस कदम ने कई सवाल यहां पर खड़े कर दिये हैं क्या आने वाले समय में भारतीयों को दिल का इलाज कराना बड़ा सिर्दत साबत होगा क्या भारतीय बाजार में अच्छी क्वालिटी के स्टेंट की कमी हो जाएगी इस पर हम आज लेकर आए हैं हमारी एक खास पेशकर तमाम खास मेहमान हमारे साथ जोड़ेंगे लेकिन सबसे पहले आप यह रिपोर्ट देखिए स्टेंट के कम हुए दाम भारती बाजजार से पीछे खीचे हाथ भारत में दिल के मरीजों को कुछ वक्त पहले बड़ी राहत मिली थी स्टेंट के दाम कम करके ड्रग रेगलेटर एनपी पीये ने दिल के मरीजों को तोफ़ा दिया था लेकिन एनपी पीये का एक अदम अब अस्पताल और काम्पनिस के लिए परिशानी का सबब बन गया है तब ही तो कभी अस्पतालों में स्टेंट की कमी हो जाती है तो कभी अस्पताल पुराने दामों पर स्टेंट के दाम वसूलते है लेकिन अब कुछ विदेशी कंपनियों ने ऐसा कदम उठाया है जो मरीजों की बढ़िया क्वालिटी के स्टेंट से महरूम कर सकता है सरकार के स्टेंट के दाम तै करने के बाद विदेशी कंपनियों ने फारतिय बाजार से हाथ खीचने शुरू कर दिये हैं मुनाफ़ा कम होने का हवाला देकर अबोर्ट, मेट्रोनिक और बॉस्टन साइन्टिफिक कॉर्परेशन ने एनपी पीए को अपने न्यू जनरेशन स्टेंट वापस लेने का आवेदन किया है तीनों कमपनियों का कहना है कि भारत में स्टेंट के दाम कम होने से इन कमपनियों को नुकसान हो रहा है दो महीने पहले एनपी पीए ने स्टेंट के दाम 75% तक घटा दिये थे इसके बाद इन कंपनियों ने कीमतों की कई बार समिक्षा की और उसके बाद फारतिय बाजार से स्टेंट वापस लेने का फैसला किया अबोर्ट ने अलपाइन ड्रग एल्यूटिंग स्टेंट और अब्सॉर्फ डिजॉल्विंग स्टेंट वापस लेने का फैसला किया है कमपनी का कहना है कि वो इन्हें तैदामों पर जारी नहीं रख सकती हाला कि कमपनी ने ये भी कहा कि ये स्टेंट तब तक मिलते रहेंगे जब तक आवे दिन मन्जूर नहीं हो जाता महीं आने वाले समय में अबोर्ट के एक जियन स्टेंट मिलते रहेंगे Metronic भी अपना Resolute Onyx brand वापस लेना चाहती है साथ ही Metronic ने साफ किया कि फैसला आने तक बाजार में स्टेंट मिलते रहेंगे वहीं Boston Scientific ने High-End Stent Synergy और Promise Premier वापस लेने के लिए आवेधन किया बेशर कि एक अंपनिया स्टेंट मिलते रहने का दावा करें लेकिन Medical Technology Association of India का कहना है कि कीमते तैह होने से भारतिय बाजार में अच्छे स्टेंट की कमी हो सकती है यानि आने वाले दिनों में दिल के मरीजों को दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है Bureau Report Z Media तो तीन बड़ी ऐसे MNC's है जो कह रही है कि हम जो अपना हाई-end स्टेंट है उसे यहाँ पर वापस ले लेंगे लेकिन कुछ और आंक्रे है हमारे पास आप उन पर नजर डालिए देखिए किसका कितना हिस्सा है MNC's का करीब-करीब 60% यानि कि 59.5% हिस्सा है यहां बाजार में भारतिये कंपनिया जो स्टेंट बनाती है उनका 40.5% हिस्सा है हम आपको बता दे कि MNC's जो है वो अपने स्टेंट की जो मैक्सिमम कीमत है वो भी 30,000 रुपए ही रख सकती है Abort Vescular 29 वीसदी हिस्सा रखती है Metronic 21.3% और Boston Scientific का 9.2% है यह तीन वो बड़ी कंपनिया है जो यहां पर कह रहे हैं कि हम अपने हाई-ेंट स्टेंट उन्हें वापस ले लेंगे Merrill Life Sciences 13.6% Vascular और शाहजानन्द भी वो भारतिये कंपनिया है यह तीन भारतिये कंपनिया है बड़ी जिनका हिस्सा आप यहां पर देख सकते हैं जाहिर तोर पर MNC से काफी कम है यह वाला हिस्सा ATL, Theroptics, Lancer और Biosensor भी वो कंपनिया है जिनका जो percentage है वो यहां पर काफी कम है 4.3%, 1.1% और साथी साथ 1.5% तो यह बड़ी कंपनिया है जो यहां पर भारत में स्टेंड बनाती है हम आपको यह भी बता दें कि तमाम खास मेमान हमारे साथ जुड़े हो है डॉक्टर नरेश त्रेहान है, मेरे साथ CMD है, मेदानता ग्रूप के साथ ही डॉक्टर के के अगरवाल साब है, नैशनल प्रेजडेंट है, आएमे के सार आप दोनों का बहुत-बहुत स्वागत है मेरे साथ फोन लाइन पर विनोध रमलानी साहब भी जुड़ेंगे MD है, Opto Circuits India Limited के यह वो कंपनिये जो स्टेंड बनाती है मेरे साथ मेरे से होगी असीम मंचंदा भी यहाँ पर जुड़ गए है डॉक्टर त्रेहान, सर आपको क्या लगता है, यह कही न कही पर ब्लैक मेलिंग नहीं है इन MNCs की, इस्पेशली जब सरकार ने, NPP ने यहाँ पर कैपिंग कर दिये है, स्टेंड को लेकर देखो ऐसा है, इसको डीटेल में देखना चाहिए हमें एक तो बात यह है कि जो सरकार ने कदम उठाए, स्टेंड को कैपिंग करने के वो तो बहुत अच्छे हैं और वो पबलिक के हित में हैं और वो ट्रांस्पिरिंसी लाएंगे हमारे मेडिकल सिस्टम में, यह तो अच्छी बात है पर यह बात जो है कि जो कैपिंग की गई है, दो ग्रूप्स में करी गई है, बेर मेटल और ड्रग ऐल्यूटिंग में और वो आठ हजार और तीस हजार पे फिक्स कर दी, जो आज के दिन में स्टेंट्स अवेलिबल हैं, उनकी प्राइस उस दारे में आ गई और इससे सबका फैदा हुआ, अब कमपनीज जो ज़्यादा मनफ़ा उठा रही थी, उनके लिए कुछ तकलीफ होगी, पर वो भी मा अधर, फॉरन कंट्रीज में, MNCs में ज्यादा रीसर्च चल रहा है और ज्यादा प्राइस हो रही है, वो अपनी कॉस्ट कवर करने के लिए, तीस हजार में मानेंगे के नहीं मानेंगे, यह जायज भी है उनकी तरफ से के भई, अगर जो हमारी लागत बहुत लगी है, तो अगर जो हमें यह बेडिकल प्राइस करनी है, अपने लोगों के लिए के हिंदुस्तानी को बेस्ट सुविदा मिले, और जो हमारा मेडिकल टूरिजम है, जो भार से लोग आ रहे हैं कई तादात में, वो भी उनको भी पूरा सुविदा मिले के वो हमारे से दूर ना चले जाएं कि इंडिया में नए स्टेंट्स अवेलिबल ही नहीं है, तो इसको दो बास्किट्स में हमें ट्रीट करना है, जो हो गया, वो बहुत बड़ी आया है कि जो एक्जिस्टिंग स्टेंट्स है, जो फ्यूचर के लिए हमें नई पॉलिसी बनानी पड़ेगी, यह मेरा है गवर्मेंट को और अड्वाइस है MNC को भी कि अपने धारे रखे, डिसकुशन होगा, डायलॉग से इसका सिलूशन निकलेगा, डॉक्टर अगरवाल, वोट यू है तो सर से ओन दिस जैसा कि डॉक्टर त्रेहान ने कहा कि दो तरीके से इसे यहां पर देख सकते हैं, एक तो यह कि इंटरनाशनल जो यह MNCs हैं, यह लागत बहुत जादा आती है और ठीक है, आपने फैसला लिया कि आप जो कैपिंग की गई है NPP की तरफ से उस दाइरे में आप नहीं बेच सकते हैं, आपको नुकसान यहां पर हो रहा है, लेकिन सर यह भी तो हो सकता है कि आ अख़ती बेसिक्स में पहले जाओगा, जी, लेट उस फरगेट अबॉट NPP, लेट आस तॉक अबॉट की दो क्लासिफिकेशन होते हैं, दवाईयों के, ड्रक्स के और डिवाइसिस के, नमबर वन इस NLEM, नमबर टू इस Non-NLEM, NLEM के मतब है National List of Essential Medicines, और दूसरा होता है Non Essential List of Essential Medicines, आज की डेट में MPPA ने जो existing stents हैं, उसको NLEM में डाल दिया, यानि के उसका price fix करने की powers देली और price को fix कर दिया, लेकिन, this is not, this is, does not include की future के सारे stents भी automatically NLEM में आएंगे, नहीं, जो भी stents जिन लोगों ने सरकार में एपलाई किया, उन्होंने उन सब को माना कि ये स सारे non-inferior to each other हैं, उन्होंने उसको NLEM category में डाल दिया, वो price fix में आ गए, साथ में उन्होंने एक rider भी लिखा है, कि इन में से कोई भी stents, या आने वाले नए stents, अगर वो apply करते हैं, now they will have to show, कि वो NLEM में जाएं कि non NLEM में जाएं, और वो merit के उपर में आएगा, वो MPPA जो है, वो base करती है, बाकी की committees के उपर में जो decide करते हैं, तो मेरे को नहीं लगता कि नहीं law की ये नहीं policy की जरूरत है, नए stents आएंगे, they will apply non-NLEM category, non-NLEM की अंदर में price fix नहीं होता, उसमें सरकार price को छेड नहीं सकती, जैसे रॉक्टर तिहान ने काया है कि non-NLEM के अं आपका price जोबर जी रखो, दो साल के बाद में वो NLEM में आ जाएगा, वो सोचा जा सकता है, लेकिन आज की date में, जब भी कोई नया molecule, नया salt, नए technology आती है, when they apply, it cannot become automatically NLEM, it has to be applied for why it should not be put into NLEM, वो justification देना पड़ेगा, पर अगर वो non-NLEM, जैसे for example, एक BP के दभाई है, लस रुपे की है, तो वो non-NLEM है न, लेकिन आपके पास choice है, non-NLEM लिखो कि, NLEM लिखो, तो जब नई stand आएगा, तो आपके पास choice रहेगी, कि नया stand वालो एक लाग का है, और NLEM stand वालो 28,000 का है, let people choose, लेकिन ये नहीं आ सकता कि वो एक लाग वाला 28,000 से better है, non-inferior है, को नहीं लगता कोई controversy है, आज की डेट में जो भी नहीं technology आएगी, चाहिए वो drugs हो, चाहिए वो devices हो, जैसे drugs में नहीं technology आती है, वो non-NLEM में आती है, unless it is shifted to NLEM, तो उसी तरीके इस stents भी आएगा, जी, डॉक्टर अगर्वाल, I also want to understand, कि जो ये MNCs ने stents को वापस लेने क कि इन कीमतों पर बेचने की बात नहीं कहीं है, मैं ये समझना चाहूंगी, सर, कि क्या quality के साथ कहीं नहीं कहीं compromise नहीं होगा, जाहिर तोर पर हर को ये चाहेगा, कि फिर जो better quality of stent है, जी, आप, नहीं, नहीं, समझ लीजे, NLEM and non-NLEM are non-inferior to each other, they cannot be better, number one, number two, you have to understand the law of MPPA, तो legal affairs and the legal law position of MPPA is कि company किसी भी product को अगर NLEM में डाला, withdraw नहीं कर सकती, it is illegal to withdraw, company withdraw कर सकती है अपनी आपको marketing से, but not the drug or the device, so let us be very clear, अगर कोई company ये कहती है कि हम ये product नहीं, अगर NLEM की दवाई, जो national list of essential medicines में है, अगर उसकी short supply है, तो वो illegal है, उसके उपर में legal action हो सकता है, जो दवाई essential है, आपने withdraw कैसे कर ली, why it is short supply, so NLEM डवाई ना withdraw सकती है, not short supply में हो सकती है, ये कानून है, उसके ओपर में, company की ओपर में action हो सकता है, अगर कोई company कर रही है, तो complain करें ना वो hospital, जो hospital को लग रहा है कि ये shortage में है, ये should immediately complain, that will be available within 24 hours, sir, 20 तारीक को, NPPA ने, Department of Pharmaceuticals, National Pharmaceutical Prising Authority ने, एक notice यहाँ पर भेजाता, एक office referendum है, sir, मेरे पास, इसमें third point पे उनोने ये लिखाया है, कि instances have come to the notice of NPPA, that few companies dealing with coronary stents, have come up with freebies by announcing schemes, such as buy 10 and get 3 free, it has also been brought to the notice of NPPA, that few companies sell the lower price stents at higher prices, sir, इसके खिलाफ action लिया जा सकता है, इस तरह की एक खबर हमने गुजरात से भी खबर की ती जाएगा, इस तरह की खबर हमने गुजरात से भी खबर की ती जाएगी, पर मडर कम तो नहीं हुए, लोग तो चीटिंग करेंगे, फ्रॉट उसको लॉट के अंदर में लाके उनको पनिश्मेंट जाएगा, इस तरह मेरे साथ विनूद रमनानी साहवे, वो इलीगल है, डॉक्टर अगरवाल, मेरे साथ विनूद रमनानी साहवे, MD है, Opto Circuits India Limited के, Mr. रमनानी, thank you so much for joining us, sir, यह जो MNCs यहाँ पर है, तीन बड़ी करीब करीब कितने का, अगर में यह समझना चाहूं कि यह MNCs, जो कि US और UK के कमपारिजन में भारत में जो प्राइजिंग होती थी, वो करीब करीब 10% से भी 10 ताइम्स, I'm sorry, 10 ताइम्स जादा भारत में मिलती थी, ऐसे में कितना सही है यहाँ पर इनका इसमें से हाथ कि हैंगी हैंगी हुषि और यह में अलड़ राईज से टिकना हैंगी हम अब हो क्याँ फ्राइज में प्राइज कि ए उसने ऐड़ ने फिक्स कि हैं उसने हम सबॉड खराइज हैं धर लिए टार को गर्ड़ों ने बोला गर में जा पुरिख चाहिए है? फुरुस इढसे हैं, पोछुस इचब सा अविडने धर में पोर थोटे सब्सक्राइब हैं, गजर वी देख वी में रहाग। करतने हैं, टोछुसित हैं, टोरुछ जिर डाव दोनीन कोजि़ डिसे चाहिए है, तरह के स्टेंस बनाती हैं सेम सॉल्ट कॉंपजिशन में सर् बहुत टेक्निकली में नहीं जानती हूं लेकिन अगर गर्वर्मेंट कुछ ऐसी MNC के साथ तायब करके इस कैपिंग के अंडर में ही स्टेंड्स लाना चाहें तो क्या वो पॉसिबल है होना चाहिए है यसी हर एक जो यह कंपनीज डील करती है इनकी जो कमर्शल प्रपोजिशन होती है वो नंबर अफ स्टेंड्स पे भी डिपेंड करेगी अगर जो size of order is big enough I am sure they will be able to provide much better price so यह techniques तो available है अब जैसे हमने एक national level पे यह टै कर लिया के जो best price मिल सकती है हमारे patients को वो मिलनी चाहिए और जो profit margin है हर एक का whether it is the company और importer और the distributor वो fixed हो गया है तो यह rule of the game fix होने से बहुत अच्छा है कि transparency आ गई है हम अब जैसे हम आगे चलेंगे नई नई चीजें आएंगी हमारे सामने बट उस policy के framework में हम कई चीजें कर सकते हैं इस problem को solve करने के लिए हम सिर्फ इतना है कि we have to be sensitive to the need of the patient and sensitive to the fact कि क्या नई technology कितना फैदा कर रही है किस cost पे कर रही है वो justified है कि नहीं है so इसमें विवाद तो है नहीं ये companies तो react करेंगी अभी but फिर से आएंगी वापस को ऐसी बड़ी बात नहीं है but एक चीज ये है कि हमें as an international country where we have to be fair to everybody we must play the rules by international rules so that ये नहो कि हम isolate हो जाएं ये नहीं होना चाहिए कि हम पीछे रह जाएं but ये भी नहीं होना चाहिए कि हम लूटे जाएं so दो उसके बीच में जो balance निकालना है ये बहुत ज़रूरी है और NPPA और NLEM जो जो authorities हैं they should be talking to the users, the providers, the patients and then decide in the best interest कि क्या होना चाहिए आगे चलने के लिए ठीक है, Dr. Agarwal मैं कुछ बोलना चाहूँगा जी जी सर बोलिए बोलिए मैं पहले मुझे कुछ एक चीज बोलने दीजे माल लिजे हम ये बात को मानते हैं कि कोई company एक दवाई एक stand को ला रही है और वो stand भारत सरकार बोलती है कि हम इसको non NLEM में नहीं लाएंगे जी और वो company कहती है कि मैं इसको इंडिया में लाउंच नहीं करूँगा आज की डेट में cancer की अभी भी 70% दवाईयां जो लाज 5 साल में आई हैं इंडिया में अवेलेबल नहीं है लेकिन इंडियान का एक law है under that law you can import any medicine for personal use तो अगर मान लो non-emergent condition में मेरे को एक particular device चाहिए non-emergent condition मेरे को एक particular device चाहिए even today there is a law I can import anything any device from anywhere in the world वो legally मेरे को allowed है लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि मैं नया उस को device को non NLEM में लाऊं और फिर हर आगमी को बोलो कि यही वाला stand use करे इसके लिए आज की date में कोई controversy नहीं है जब नई technologies आएंगे let them talk to the government we are with them IMA is with all the new technologies to come into non-NLEM IMA को कोई objection नहीं है कि अगर आप नई technology लाते हो और उसको आप non-NLEM में लाना चाहते हो you justify why you want to bring it in non-NLEM but then that will be only to affordable society ठीक है सर सर आप जो कह रहे हैं कि बहुत सारी दवाईया ऐसी है जो आप अगर मंगवाना चाहे तो मंगवा सकते हैं लेकिन सर वो solution तो उन लोगों के लिए हुआ जो अफोर्ड कर सकते हैं उसे बलाई जी जी सर उसी की तो बात जो जिसको हर आम आदमी के लिए NLEM सफिशन्ट है ना आपने राशन किया आटे को मैदा राशन में नहीं है तो आटे से आपका काम चल जाएगा ना मैदा क्यों खाना आपको तो जो 90% लोग है उनको NLEM का स्टेंट सफिशन्ट है ठीक है सर असी मंचन्दा मेरे साथ है असी आप अगर कुछ सवाल पूछना चाहे डॉक्टर त्रेहान से या डॉक्टर अगरवाल से आप उच सकते हैं लेकिन देखें जी बिजनस पर हमने शुरुआत की ती इस बात में यहां पर कमी भी आई लेकिन MNC का इस तरह से हाथ खीचना अब NPP जो कि हमारे महमानों ने साफ कर दिया है कि कोई आक्शन यहां पर नहीं ले सकता है क्योंकि वह कंपनी डिपेंड करता है लेकिन अगर आने वाले दुनों में डुमेस्टिक कंपनिया भी कह देती है कि हमें पूरती नहीं हो रही है हमारा स्टेंट जो हमें उतना profit margin नहीं दे लिए लेकि एक चीज में बता देना चाता हूं कि दो महीने हुए है NPP को कैप किये हुए हमने सब मुद्दा सबसे पहले यह उठाया था उसके बाद दो महीने हुए NPP को कैप कियो तमाहम अतकंडे जो है वह कंपनी अपना रही है पहले कभी स्टेंट जो है उसके बाद एक स्कीम आती है जिसमें क्या जाता है कि आपको दस स्टेंट के साथ तीन स्टेंट जो है जाएंगे आप ऐसे कीजिए तीसरा फिर हट कंड़ कि हम अपने जो है है उनको मार्केट से वापस ले जो भी लेंगे हैं तो छे महीने से पहले आप जो अपिज है वह नहीं ले सकते हैं यह दिपीचों का दो जर तेरा का ओडर है और जो हम इसकों पर लगाता नजर बनाये हुए और हो सकते हैं जिनों में कंपने खिलाब किसी तरह की कारवाई जा है वह भी हूँ डॉक्टर त्रेहान, I have a again, you know, NPPA का 16th January 2017 का office memorandum है sir, जिसमें imported जो stents हैं, उसकी जो minimum कीमत आती है, वो 40,000 रुपए है, लेकिन maximum 1,98,000 में उसे यहां पर दिया जाता है, एसे में लड़ी से domestic की कीमत 55,000 आती है, 1,95,000 रुपए तक maximum उसे बेचा जाता है, और जो profit यहां पर करीब करीब दिखाता है, वो 1026% और 892% के करीब करीब दोनों का यहां पर आता है, सर, यह profit margin बहुत जादा था, और ऐसे में कमक्नियों के लिए जाहिर तोर पर जटका तो यह होगा है, कि जिस tent को वो करीब करीब 2,000 रुपए में बेचते थे, अब उन्हें वो यहां पर 8,000 रुपए, 20,000 रुपए, 30,000 रुपए से जादा में वो नहीं बेच सकते हैं, ऐसे में, क्या अब NPPA कोई action ले सकता है, या फिर सरकार किसी तरह के formula पर आ सकती है, जैसा कि आप कह रहे थी कि कोई रास्ता यहां पर निकालना होगा? देखो, वो जो पराने problems थे, वो कैसे उसको study किया जाए, या prosecute जाए, उसका तो मुझे कोई ऐसास नहीं है, यह है कि हमें यह पता था, कि यह जो pricing आ रही है, वहां से, उसके उपर stamp लगी होती थी, MRP की. अगर जो MRP government की price है, तो उन्होंने फिर कुछ गल्द काम नहीं किया, अगर जो MRP वो लंगन था, maximum price government का, तब तो कोई problem था, अगर जो एक cut-off point आया, जब government ने देख लिया कि ऐसा problem आ रहा है, और उसको बंद किया गया है, तो बहुत बढ़िया बात है, तो इसलिए मैं कह अगराओं कि ये जो transparency आई है, कि ये पता लग गया सब को, कि import price क्या है, उसके उबर कितना profit बनाया जा रहा है, मेरे ख्याल है, सब ने ये welcome किया है, companies का profit कम होगा, उनको ये भी ऐसास होना चाहिए, कि market expand होगी, तो उनके hit में होगी, तो इतना कोई उनको घबराने की बात नहीं है, इतना पागल होने की बात नहीं है, ये जरूर है, कि एक उनका legitimate question जो है, जो नई technology आ रही है, उसको हमें appreciate करना है, अगर जो नई technology वाकेई में इतनी superior है, कि patient की life को effect पड़ेगा, तो हमें उसके उपर deal करना ही करना है, क्योंकि patient की life पहले आएगी, बाकी सब काम ब पिरवाल, एक सवाल बस यहां पर यह है कि कुछ भी हो, मरीज को अच्छे quality का stand मिलना चाहिए, और सर ऐसा stand मिलना चाहिए, जिसकी कीमत वो afford भी कर सके, I'm sorry sir, NLEM does not mean quality अच्छे नहीं है, NLEM means best quality, number one, number two, non-NLEM does not mean corruption, अगर सरकार को लगता है, जब भी कोई भी चीच को आप NLEM में लाओगे, वो सस्ता होगा, यह सरकार को पहले कर देना चाहिए था, और अगर आप उसको NLEM में नहीं लेकर आओगे, तो profit margin हमेशा जादा होगा, और profit margin का मतलब यह नहीं है कि corruption है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, thank you so much sir for being with us, Dr. Agarwal, Dr. Treyhan, thank you so much, Aseem Manchanda, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया यहां पर, तो in MNCs नहीं आपर जरूर अपने हाथ पीछे कीचने की बात कहिए, कि वो यह high quality stents जो है, वो बाजार में आने वाले दिन strategy बेटर होगी, उस तरह के stents भी बाजार में जरूर आएंगे, और कोशिश यहीं होगी कि उन्हें यहां पर एक reasonable amount के तौर पर ही, आम आदमी को या फिर किसी भी जरूरत मन्त को मौया कराया जाए, हमारी इस खास प्रेश्कुष में फिला लिखता हैं, दीजे इजाज़, वासकार.